नमस्कार दोस्तों, आज बात करूंगा loan के बारे में। Loan और साथ ही साथ आप credit card को भी आप समझ सकते हैं, दोनों के बारे में लगभग मैं बात करने वाला हूं। और जो टाइटल आपने देखा होगा कि loan की ज़रूरत नहीं है तो मत लीजिए, ऐसा मैं क्यों बोल रहा हूं उसके बारे में डिटेल में थोड़ा सा बताने वाला हूं आपको। वीडियो पहली बार देखे तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन भी प्रेस कर देना ताकि ऐसी वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। आपको बता दूं कि जो loan है उसको लेने के लिए या तो ये कह लीजिए कि मैं मना कर रहा हूँ या फिर ये कह लीजिए कि ज़रूरत नहीं है तो आप मत लीजिए। क्योंकि क्या होता है कि जब आप एक बार loan ले लेते हैं और रिक्वायरमेंट नहीं रहती है तो आप क्या होता है कि loan के ही चक्कर में पड़ जाते हैं और एक loan ख़त्म होता है फिर दूसरा loan ले लेते हैं, फिर तीसरा loan ले लेते हैं। इस तरह से चीज़ें जो हैं वो होती हैं। प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस मेरे फ्रेंड के साथ हुआ है और क्यों उसने पहले एक loan लिया था फिर दूसरा loan लिया था, तो मैं नाम नहीं लेना चाहूँगा, लेकिन आपको बता दूं कि अगर आप loan लेते हैं तो आप बहुत ही सोच समझ के loan लीजिए, या फिर अगर आप credit card अप्लाई करते हैं और credit card लेते हैं और credit card को यूज़ करते हैं तो उसको भी बहुत सोच समझ करके आप यूज़ करिए और लीजिए। और ज़रूरत नहीं है तो ना ही आप loan लीजिए ना ही आप credit card लीजिए। आपको बता दूं कि जैसा कि आप वीडियोस मेरा अगर आप देखते हैं तो कंटेंट मेरा जो है वो loan कैसे लेते हैं, कैसे वहाँ पे क्या डॉक्यूमेंट्स रहता है, क्या प्रोसेस होता है उसके बारे में बताता हूँ। Credit card के बारे में बताता हूँ कि कौन से लॉन्च हुए हैं या कैसे आप अप्लाई कर सकते हैं, चाहे वो रुपे credit card हो या नॉर्मल credit card हो। तो इस तरह का कंटेंट रहता है। लेकिन फिर भी मैं बोल रहा हूँ आपको कि अगर आपको loan की रिक्वायरमेंट नहीं है और credit card की रिक्वायरमेंट नहीं है तो आप मत लीजिए। नॉर्मल आप जितना कमा रहे हैं उसी में आप खर्च कर सकते हैं, उसी को आप मैनेज कर सकते हैं। लेकिन अगर आप कुछ सोचते हैं कि अभी loan ले लेते हैं या फिर credit card ले लेते हैं या उससे पेमेंट कर देते हैं, फिर बाद में नेक्स्ट मंथ में देख लेंगे, तो उस वक्त जब देखने की बारी आती है तो आपको वो पैसे बहुत चुभते हैं अगर आपने बेवजह कोई फिजूल खर्ची की होगी। यानी कि अगर किसी चीज़ की रिक्वायरमेंट नहीं है और आप उसके लिए loan ले रहे हैं या फिर ईएमआई पे कोई चीज़ ले रहे हैं या credit card स्वाइप करके ले रहे हैं, तो वो कहीं ना कहीं आप जब उसकी पेमेंट करते हैं तब आपको वो लगता है कि शायद ये चीज़ ना ली हुई होती तो अच्छा होता। तो इस वजह से मैं बोल रहा हूँ कि अगर आपको loan की रिक्वायरमेंट नहीं है तो आप loan मत लीजिए और साथ ही साथ जो credit card है उसको भी आप मत लीजिए। और आपको यहाँ पर यह भी बताना चाहूँगा कि थोड़ा सा बेनिफिट हो जाता है कि आपके पास कोई चीज़ नहीं है और आप उसको चाहे loan पे ले लीजिए, यानी कि ईएमआई पे ले लीजिए या फिर credit card की पेमेंट करिए, credit card से पेमेंट करिए और आपके घर पर वो सामान आ जाता है। लेकिन अगर रिक्वायरमेंट नहीं होती है तो आप मत लीजिए। सबसे ज़्यादा जो अगर मैं पर्सनली भी अगर बात करूं तो credit card के लिए बात करूं तो credit card जब आपके पास होता है तो आप ना चाहते हुए भी कई चीज़ ऐसी कर देते हैं, चाहे दो हज़ार का हो, पाँच हज़ार का हो या दस हज़ार का हो, तो आप सोचते हैं कि नेक्स्ट मंथ में देख लिया जाएगा। लेकिन जब वो चीज़ जब आपको पेमेंट करना होता है तब उस वक्त थोड़ा सा लगता है कि यार ये चीज़ ना की हुई होती तो अच्छा रहता। स्पेशली मैं अगर मैं अपनी बात करूँ तो credit card को लेकर के आपसे मैं बात कर रहा हूँ और ये loan पर भी एप्लीकेबल होता है। तो credit card की जब मैं पेमेंट करने जाता हूँ तो मुझे लगता है कि शायद ये वाली ट्रांजेक्शन या फिर ये चीज़ नहीं किया होता तो आज मुझे ये पेमेंट नहीं करनी पड़ती, क्योंकि credit card या फिर आप loan लेना तो बहुत ही आज के टाइम पे तो बहुत ही आसान हो गया है और बहुत ही आसान तरीके से पंद्रह हज़ार बीस हज़ार का loan आपको मिल जाता है, पच्चीस तीस हज़ार तक, पचास हज़ार तक भी आपको मिल जाता है। और अगर एक बार आप loan ले लेते हैं और दोबारा उसकी रीपेमेंट कर देते हैं तो जब आप सेकेंड टाइम loan अप्लाई करने की कोशिश करते हैं तो वहाँ पे आपको थोड़ा बड़ा अमाउंट मिल जाता है। तो वहाँ पर आपको बताना चाहूँगा कि इसी तरह से आपको ना चाहते हुए भी या फिर अगर ज़रूरत नहीं है किसी चीज़ की तब भी आप जो है वो चीज़ खरीद लेते हैं, या फिर चाहे वो loan पे हो या फिर credit card से हो। तो इसलिए मैं बोल रहा हूँ कि अगर ज़रूरत नहीं है तो आप loan मत लीजिए, क्योंकि इसके चक्कर में आप पड़ेंगे या loan के या फिर credit card के, तो वो कहीं ना कहीं आपका अगर मान लीजिए हज़ार दो हज़ार से काम चल रहा होगा तो आप ऑटोमेटिकली आप सीधे पहुंच जाएंगे उसके डबल, यानी कि चार हज़ार पाँच हज़ार, क्योंकि आपके पास credit card है और आपके पास लिमिट मिली हुई है। और ऐसा भी कहा जाता है कि जो Banks होते हैं या जो loan प्रोवाइड करते हैं या जो credit card होते हैं वो कुछ कंपाउंडिंग करते हैं कि अगर आप मिनिमम ड्यू पेमेंट करते हैं या ईएमआई पे कोई इंटरेस्ट पर सामान लेते हैं तो कहीं ना कहीं कंपाउंडिंग कुछ कहा जाता है, जो मैं ज़्यादा उसके बारे में नहीं नॉलेज है मुझे, लेकिन वो लोग ऐसा कुछ कैलकुलेट करते हैं कि आप थोड़ा-थोड़ा भी अगर अमाउंट आप कैलकुलेट करेंगे या देंगे पर मंथ दो परसेंट या एक परसेंट सोच करके आप loan ले लेते हैं या फिर क्रेडिट लिमिट यूज़ कर लेते हैं, तो वहाँ पर उनको काफ़ी बेनिफिट होता है लॉन्ग टर्म में। यानी कि जैसे आपको तो एक महीने का ही पेमेंट करना है, लेकिन क्योंकि एक महीने हो जाता है तो फिर वो आपको पता ही नहीं चलेगा और वो कंटिन्यू होता चला जाता है। और इस चीज़ का पूरा ध्यान रखते हैं जो loan, credit card या फिर जो Banks वगैरह होते हैं वो। तो उस केस में क्या होता है कि उनकी जो बेनिफिट है वो लॉन्ग टर्म देखते हैं तो उनको ज़्यादा बेनिफिट होना होता है। तो उससे रिलेटेड आपको कई बार ऑफर भी दिया जाता है credit card को आपके पास अगर है तो कई वेबसाइट्स पे आपको ऑफर मिल जाता है, तो आप सोचते हैं कि credit card लिया जाए, तो कहीं ना कहीं उन सब चक्करों में भी आप पड़ जा पड़ जाते हैं। और मैं भी पड़ा ही हूँ तभी मैं ये चीज़ बता रहा हूँ। हालांकि मेरा ये कंटेंट है फिर भी मैं आपको ये चीज़ समझा रहा हूँ जो मुझे पर्सनली अभी हुआ है एक्सपीरियंस। और मैं अभी धीरे धीरे करके जो क्रेडिट है उससे डेबिट पे आ रहा हूँ। और जैसे मैंने कहा कि अगर ज़रूरत नहीं है तो अगर ज़रूरत होगी तो शायद है कि मैं वो credit card या loan लेकर के वो चीज़ करूँगा, बहुत ही ज़रूरत होगी तो। नहीं तो मुझे लगता है कि जो अभी फ़िलहाल मैं जो कोशिश कर रहा हूँ कि मैं अभी क्रेडिट से डेबिट पे आ रहा हूँ, यानी कि डेबिट कार्ड यानी कि जो आपके पास सेविंग अकाउंट्स है उससे आप खर्चा करिए, क्योंकि उससे फिर आपको पेमेंट नहीं करना होता है और आपको पता भी नहीं चलता है। तो इन चीज़ों को आप फॉलो कर सकते हैं, जिससे थोड़ा सा आप रिलैक्स भी रहेंगे और आपको ओवर ड्यू चार्जेस का टेंशन नहीं रहेगा और आपको credit card की पेमेंट करनी है उसकी टेंशन नहीं रहेगी। और साथ ही साथ आपकी कोई loan है और आप ईएमआई पे कोई सामान आपने लिया है तो उसकी ईएमआई जानी है, उसका टेंशन आपको नहीं रहेगा। ये एक पर्सनल वीडियो आप कह सकते हैं जो कि मैंने एक्सपीरियंस किया, उससे रिलेटेड मैंने ये वीडियो आपको बना करके दी। Loan या फिर credit card अगर ज़रूरत नहीं है तो आप मत लीजिए। मिलते हैं अगली वीडियो में, इस वीडियो में इतना ही। और ये भी पूछना चाहूँगा आपसे कि आपका क्या कहना है इस बारे में, जो कि मैंने अभी इस टॉपिक पर जो वीडियो बनाया है, जो आपसे ये पर्सनल चीज़ शेयर की है। वीडियो पहली बार देखें तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब। मिलते हैं अगली वीडियो में, इस वीडियो में इतना ही। At the rate Sharda Times के नाम से Instagram अकाउंट है, वहाँ पर भी आ सकते हैं, वहाँ पर भी आपसे बातचीत हो सकती है। Sharda Times ब्लॉग के नाम से यूट्यूब चैनल है, वहाँ पर भी आ सकते हैं, वहाँ पर आपको ब्लॉग देखने को मिल जाता है। नमस्कार।